वीडियो स्टार्ट करने से पहले क्विक अपडेट कि मैंने 30 डेज 30 वीडियोस का चैलेंज लिया है, तो मैं तुम्हारे सारे एफ ए क्यूज जो भी तुम्हारे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं Inline Skating से रिलेटेड, तुम्हें कंपैरिजन चाहिए, तुम्हें कुछ मेरे को स्केट का प्रोडक्ट रिव्यू चाहिए, कैसा भी चाहिए जो मैं ऑनलाइन कर सकूं या मैं आ, कुछ करके दिखा सकूं, ट्यूटोरियल्स वगैरह होपफुली बना पाऊंगा मैं, बट अभी कोविड सिचुएशन ऐसी है कि गारंटी नहीं कर सकता मैं ट्यूटोरियल्स आएंगे कि नहीं। बट सारे क्वेश्चंस तुम्हारे जो मैं घर बैठे बैठे आंसर कर सकता हूँ या थोड़ा सा बाहर निकल के आंसर कर सकता हूँ, वो सारे मैं आंसर करूंगा। ऑनलाइन कंपैरिजन चाहिए, कुछ भी चाहिए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ तुम्हें क्या तुम्हारे क्वेश्चंस हैं Inline Skating को लेके, क्या क्या तुम्हें चाहिए, मैं सबकी वीडियोस बनाऊंगा और थर्टी डेज तक ये लगातार रोज वीडियोस आती रहेंगी। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखो, Hi guys, welcome back to Indian Skate Noob. आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोलने वाला हूं। तुम लोगों में से जो लोग सोच रहे हैं Oxelo MF500 लेने का या MF900 लेने का, प्लीज़ पहले एक बार चेक कर लो कि तुम्हें Flat Feet की प्रॉब्लम तो नहीं है। Flat Feet अगर तुम्हें नहीं पता किसको बोलते हैं तो एक सिंपल गूगल सर्च से पता लग जाएगा, वरना मैं यहाँ पे एक इमेज दिखा देता हूँ कि किसको बोलते हैं। मैं अपने पैर का एग्जाम्पल देके भी दिखा दूंगा तुम्हें कि किसको बोलते हैं Flat Feet. ये देखो, ये मेरा फीट है, ये नॉर्मल फीट है, इसमें क्या है, आर्च है यहाँ पे, ठीक है, थोड़ी सी तुम्हें आर्च दिख रही होगी। Flat Feet में क्या होता है कि ये आर्च मिसिंग होती है और ये सिंपली पूरा फ्लैट होता है फीट, पूरा का पूरा पार्ट टच होता है तुम्हारा ग्राउंड से, ये बीच का पार्ट आर्च उठी हुई नहीं है। इसका रिवर्स भी होता है, उसको भी कुछ बोलते हैं, मैं ऊपर डाल दूंगा इमेज में उसको क्या बोलते हैं। उसमें ये आर्च एग्जैजरेटेड होती है और ज़्यादा, जितनी नॉर्मल आर्च है उसमें और ज़्यादा लंबी आर्च होती है, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा पेन होता है। तो अगर तुम्हें क्लियरली पता है कि तुम्हें Flat Feet है तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि तुम Oxelo MF500 या MF900 मत लो, क्योंकि हमारी कम्युनिटी में ही एक मेंबर है, चिराग नाम है उसका, तो उसके Flat Feet हैं और MF500 में उसको काफ़ी ज़्यादा शार्प पेन होने लग जाती है थोड़े टाइम बाद। तो उसने कॉस्को के स्पीड Inline Skates भी ट्राई करे हैं ध्रुव के। ध्रुव एक बंदा है, तुम्हें पता है, जिसको तेरह साल का एक्सपीरियंस है, तो उसको कॉस्को वाले skates में बिल्कुल भी पेन नहीं हो रहा है। अब इसका मोस्ट प्रोबेबल कॉज ये हो सकता है कि कॉस्को वाले जो स्पीड Inline Skates हैं वो सॉफ्ट बूट हैं और 500 900 दोनों हार्ड बूट हैं। तो इस पर थोड़ी सी और रिसर्च करके मैं एक और नई वीडियो डालूंगा कि हार्ड बूट और सॉफ्ट बूट का रिलेशन है कि नहीं है Flat Feet से डायरेक्टली। तो तब तक के लिए बस मेरे को एक वार्निंग भी नहीं बोलूँगा मैं इसको, बट एक कॉशन की तरह मैं बोल रहा हूँ कि अगर तुम लोगों पे Flat Feet है तो प्लीज़ 500 और 900 मत लो, क्योंकि पेन होगी फिर तुम वापस रिटर्न करोगे और फिर तुम मुझे बोलोगे कि वो पेन हो रही है 500 लेके या 900 लेके, आपने गलत स्केट सजेस्ट कर दिया। तो मैं अभी बोल रहा हूँ कि अगर तुम्हारा Flat Feet है तो प्लीज़ प्रेफर करो कॉस्को के स्पीड Inline Skates या होपफुली कोई भी और अलग सॉफ्ट बूट skates. इस पर मैं एक डिटेल्ड वीडियो बना के डालूंगा flat feet and inline skating और क्या क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं। मेरे ख्याल से इसके काफ़ी अलग अलग सॉल्यूशंस हो सकते हैं। लाइनर वगैरह अगर कोई ढंग की कंपनी का मिल जाए तो तुम शायद लाइनर से भी पेन कम कर सकते हो Flat Feet वाली। और प्लीज़ ये कंटेंट स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैं बता दूंगा अगर स्पॉन्सर्ड होगा तो। मुझे एक पैसा ना कॉस्को दे रहा है, ना डीकैथलॉन दे रहा है, ना किसी की तारीफ करने की, ना किसी की बुराई करने की। बट तुम लोगों में से ही अपने फीडबैक जो तुम देते हो मुझे, उसमें से ही मैं तुम्हें ये चीज़ बता रहा हूँ कि प्लीज़ कॉस्को वाले skates प्रेफर करो अगर तुम्हारा Flat Feet है तो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था, मुझे तुम्हें क्विक क्वेश्चन देनी थी, मैंने दे दी।
इस वीडियो में तुम्हें अगर कुछ अच्छा लगा, कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो चैनल को, शेयर कर लो इस वीडियो को उन लोगों के साथ जो 500 या 900 लेने का सोच रहे हैं, ऑक्सेलो MF500 या 900, उनके लिए एज अ कॉशन, उनके लिए एज अ, एक क्विक चेक बन जाएगी ये वीडियो कि प्लीज़ पहले वेरीफाई कर लो कि तुम्हारे flat feet तो नहीं है, उसके बाद ले लो। नो डाउट skates काफ़ी अच्छे हैं, 500 900 दोनों काफ़ी अच्छे skates हैं, कॉस्को वाले भी काफ़ी अच्छे skates हैं, बट सेम स्केट किसी के लिए बहुत अच्छा हो सकता है, किसी के लिए बहुत ख़राब हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है, तुम्हारी फीट की पोजीशन और शेप कैसी है। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए happy skating, Indian skate noob सलाम, बाय बाय।